नमस्कार, मैं जेकी जोशी हूँ, मैं बेसिकली एक टीचर एजुकेटर रहा हूँ और पिछले चालिस वर्सों से मैं टीचर एजुकेशन से सम्मंदत कारी को कर रहा हूँ मेरे इस अनुभव ने और इस बीच जो मैं कुछ पढ़ पाया, उससे मुझको आज के दिन जो एक समस्या ये लोग उठा रहे हैं और जो जायज भी है, वो ये कि प्रात्मे की स्थर के विद्यार्थी न तो ढंक से लिख पा रहे हैं, न पढ़ पा रहे हैं कहाया जा रहा है कि जो रिपोर्ट्स आ रहे हैं, कक्षा पांच के अधिकान से विद्यार्थी, कक्षा दो की पुस्तकें भी नहीं पढ़ पा रहे हैं, वो एक वाक्य भी सीधा नहीं लिख पा रहे हैं, ये चिंता का विश्या है असल में इसमें जो मूल रूप से जो बात है वो ये है, कि आज का विद्यार्थी एक प्रस्न पोशना चा रहा है और वो प्रस्न अगर अंग्रेजी में बोलें तो कुछ इस तरीके का है कि वाई यू इंसिस्स देट आइ शुड लर्न दी वे यू टीच मी, वाई कांट यू टीच मी दी वे आई लर्न आप क्यों जित करते हैं कि मैं वैसे सीखूं जैसे आप मुझे सिखा रहे हैं आप मुझे वैसे क्यों नहीं सिखाते हैं जैसे मैं सीखता हूँ ये प्रस्न बच्चों का है पेरिंट्स का भी, अभीभावकों का भी एक प्रस्न है और ये युनिवर्सल टाइप का है, पूरी दुनिया में है, ये बहुत बड़े अच्छे नामी गिरामी विद्यालियों से लेकर जोपड़ पट्टियों में चलने वाले स्कूलों तक में भी एक ही जैसा है, वो ये छोटा सा वाकिया अंग्रेजी में, कि चिल्डरन वाक स्कूल, बच्चे जब स्कूल जाते हैं, तो चलते हुए जाते हैं, और जब छुट्टी होती है, तो दोड़ कर भागते हैं, विद्यालियों इन बच्चों को ऐसा महल क्यों नहीं दे पा रहा है, कि वो दोड़ कर विद्यालियों में आएं, और जब छुट्टी हो, तो ध दिरे दिरे चलते हुए निकले पीछे को देखते हुए कि अगर जाले कुछ देर और चलता तो ज्यादा मज़ा आता। ये दो बुनियादी बाते हैं। इस संदर्भ में जो विचारनी बात है वो ये है कि कहीं ने कहीं कुछ ने कुछ गलती हमसे लगातार होती आई है। उनका सम्यक उप्योग लगातार होता चला जाता है। उन्होंने ऐसी व्यवस्ता बना रखी है कि नई चीज़ें नई बातें प्रैक्टिसनर्स के सामने रखी जाएं। आप मेडिकल का एक्जेंपल देख लिए। डक्तर को ये सुविधा उपलब्द है कि उसको हपते में एक दिन महिने में दो बार, साल में तीन बार, एक विशेश तरीके के आयोजन के साथ ये बताया जाता है कि ये नई दवाईया हैं, ये नई इस्टूमेंट्स हैं, ये बाते हैं, और ये लगतार होता है पूरे दुनिया भर में आर एंडी के उन लोगों ने विवस्ता कर रखी है, इसी प्रकार्स के आर्टिटेक्ट के फिल्ड में आप देख लीजे, इंजिनिरिंग के फिल्ड में देख लीजे, कि वहाँ पिछले कुछ दस्कों में जो प् जबर्दस इंफर्मेशन आरही हैं, जो बड़ी उपियोगी हैं, वो नियूरो साइंसे के फिल्ड से आरही हैं, नियूरो साइंस के लोगों ने जो जानकारियां एकठा की, वो उन्होंने हमारे लिए नहीं की, वो ब्रेन को समझने की कोशिश कर रहे थे, और उन्होंने द अधार पर जो सुच रहे हैं, प्राप्त हुई हैं, उसको अगर मैं बोलूं तो इस तरीके से, कि इंप्लिकेशन्स ऑफ दी फाइंडिंग्स ऑफ नियूरो साइंस इन दी फिल्ड ऑफ टीचिंग एंड लर्निंग, ये दो हजार के बाद और दो हजार पांच के बाद तो क इस किसम की किताबे आई हैं, और इंसीडन्ट सी हम बात करें, तो जिस एक जमाने में जब हम फिलसोफि औफ इजूकेशन कह रहे थे, फिर साइकोलोजि ऑफ इजूकेशन कह रहे थे, फिर Coachji ऑफ इजूकेशन कह रहे थे, उन्होंने टीचिंग और लर्निंग को अपन here in human brain and definitely it is a biological process. तो उस अंदर में जो बाते हुई हैं वो मत्तुला से शेयर करूँगा आप से कि पहली बात तो यह हुई है कि जो spoken language का मामला है speaking का मामला है speaking एक natural process है. बच्चा बोलता है उसको बोलना सीखने जैसी कोई चीज नहीं है वो बिल्कुल वैसा ही है जैसा चलना होता है. We do not learn to walk. We mature to walk. बिल्कुल इसी तरीके से हम यह कह सकते हैं कि बच्चा बोलना प्रारम करता है. बस बशरते उसको जो चीज बोली जानी है वो सुनाई पड़े. इसको लोग बोलते हुए दिखाई पड़ें बस इतनी सी बात है. यदि वो नारमल बच्चा है, उसके सेंस ओर्गन्स ठिक ठाक हैं, तो वो अगर लोगों को बोलता हुआ देखेगा, लोगों को सुनेगा, तो वो भी उसको बोलना शुरू कर देगा. और दो ड़ाई साल में बच्चा बोल लेगा. युनेसको की एक रिपोर्ट आई थी कुछ साल पहले, वो ये कह रहे थी कि इस दुनिया में जो हम समवाद करते हैं, एक दूसरे के सांथ, विभिन मानव समो, हम इस प्रकार करते हैं, कि कम से कम 6500 लेंग्विजिजिज या डाइलेक्ट्स हम कह दें, हैं दुनिया में, जि एक भाषा को, दो भाषा को, और हो सकता है तीन को भी. ईा जिए्डविए लाव-ज़ हैं, कि कर दोलेक्य, उयु Mysl Account, bla, एक सबेंव हैं, कि भी आप करते हैं. स्पेनिक नो तबेमोन तोका सो सो पारेलिया तोका स्गोई नाइस की जा तब दोइट गो मोँ आपने देशो माँ चॉट जा शर्त के वल यह है कि उसको लाइव इूमन इंटरेक्शन चाहिए यू समझे कि यदि आज एक बच्चा यहां पैदा होता है नौईडा में और हम एर लिफ्ट करके उसको चाहिना पहुंचा दें तो वो धाई साल तीन साल में चाहिनीज बोलेगा वो यह कहीं नहीं कहने जा रहा है कि मुझे ख़बर लगी है कि मैं नौईडा में पैदा हुआ था वहां हिंदी बोली जाती थी वो जो सुनेगा वो बोलेगा यह बात है इस बिकम इस सर्वाइवल स्किल वेरेज दूसरी और आप देखें कि जो रीडिंग और राइटिंग है वो सर्वाइवल स्किल नहीं बन पाया वास्तों में बात यह है कि जो इवल्यूशन कहा है हमारा हुमन इवल्यूशन है उसमें रीडिंग और राइटिंग बहुत नई बात है, दस बारह हजार साल पुरानी है, इससे पहले की नहीं है. तो इन दस बारह हजार सालों में ऐसा कुछ नहीं हुआ है, कि जो लिखना और पढ़ना है, ये हमारे जीन्स में इनकारपोरेट हो गया हो, ऐसा नहीं है. As a matter of fact, हमारे brain में ऐसा कोई विशेश बात नहीं है, जिसके आधार पर ही हम लिखना और पढ़ना शुरू कर सकें, वो हमको सीखना पढ़ता है. अगर प्रस ने ये पूछा जाए, is reading a natural ability, तो उत्तर आता है, no, really no. It is not a natural ability, it has to be acquired. अब यहां पर से संगर्च शुरू होता है बच्चे का, इन लोगों का मानना ये है कि जब हम एक बच्चे से पढ़ने को कहते हैं, लिखने को कहते हैं, तो ये उसके लिए बहुत डिफिकल्ट काम होता है. क्यों? क्योंकि उसके लिए हमारे पास सहज रूप से कोई मस्त्रश्क में कोई ब्यवस्ता बनीवी नहीं है. अब क्या किया जाना चाहिए था? क्या ये जाना चाहिए था? कि ये जो, so far as speaking is concerned, इसके बारे में information ये आई है, कि अगर किसी भाशा को आप बोलना चाहते हैं, तो उसका exposure जितनी जल्दी हो सके, उतनी जल्दी किया जाना चाहिए. मतलब क्या है? कि जन्म के तुरंत बाद से, जितनी जल्दी हो सके, बच्चे को उस भाशा को सुनने, उसको बोलने वाले लोगों को देखने के अवसर प्राप्तों हों. ये लोग अपनी language में इन बातों को windows of opportunity कहते हैं. ये जो बोलने वाली opportunity है, window है, ये 11-12 साल में बंद हो जाती है. अब इसका मतलब ये तो नहीं है कि 11-12 साल के बाद हम किसी दूसरी भाशा को नहीं सीख सकते हैं, सीख सकते हैं, लेकिन उसमें कठनाई आएगी. वो काम कुछ complex हो जाएगा, difficult हो जाएगा. अगर हमने ये काम दो, देड़, दो, ढ़ाई साल से कर दिया होता, तो वो सहज रूप से उसको कर लेता. तो तात्पर ये है कि schooling के साथ rearing आपको भी जोड़ना पड़ेगा. इन दोनों को अलगलग compartments में हम नहीं कर सकते हैं. और इस जल्दी करने की प्रक्रिया में कम से कम इतनी बात तो तहीं है कि ये पांच-छे साल, साथ-ाठ साल, जितने देर आप करेंगे, उतना ही मामला कठिन होता चला जाएगा. बारह साल की उम्र में ये कहते हैं कि उसके बाद बहुत कठिन हो जाता है, तब जबकि हमारे पास उसका कोई exposure पहले नहीं हुआ है. अब यहां पर जो मात्र भाषा वाला concept है, वो हमारा एक तरीके से emotional slogan टाइप का है. मात्र भाषा वही है जो मा बोलती है naturally, इसी लिए सब्द का इस्तेमाल भी हुआ. अगर हम ऐसा को समझ सकें कि मा नहीं बोल रही है, कोई दूसरा बोल रहा है, और बच्चे की उम्र देड़ साल, दो साल, धाई साल की है, तो वो जो दूसरी बाषा बोली जा रहे होगी, बच्चा उसको भी पकड़ लेगा. कितनी बाषाओं को बच्चा पकड़ सकता है? दो में तो कोई शंका ही नहीं, तीन भी बोल सकता है. अगर ऐसा वातावरन दिया जाए कि वो तीन बाषाओं को एक सांथ सुन रहा हो, तो हमको पहले ऐसा लग रहा था कि ऐसा करने से जो हमारी मात्र बाषा है, उसको सीखने कि उसमें बोलने की अबिलिटी कम हो जाएगी, ऐसा नहीं है. रिसर्च वर्क ने ये बताया है कि नौन नेटिव टंग को जब बोला जाता है तो नेटिव टंग के बोलने में सुविधा हो जाती है. आप देखें कि जो बाइलिंग्वल हम लोग होते हैं, हम जब दो या त रिडिंग के मामले में, पहली बात तो ये है कि रिडिंग एक नैचुरल अबिलिटी नहीं है. अब ये बच्चा इस रिडिंग को करेगा कैसे? तो इस बारे में जो बात आई है वो यसी है कि ये जो छे हजार पांसो डाइलेक्ट्स हमारे पास हैं, इनकी जो मूल ध्वनि आई हैं, जिन से ये विविन भाषाएं बोली जा रही हैं. और एक नार्मल हिमन बींग जो बच्चा है, वो इन नब्बे की नब्बे ध्वनियों को अपने वोकल कॉर्ड से निकाल सकता है. ये इबिलिटी उसमें जन्मजात है. वो ध्वनियों को निकालेगा. अब हमको क करना केवल ये है कि बच्चा अपना एक बच्चे का शब्द भंडार होता है. वो पानी समझता है. वो पानी को जानता है. वो पानी को पीता है. इसी तरीके से कई जब वो स्कूल में आता है, प्रात्मे किस तर पर पहली कक्षा में, एक बड़ा शब्द भंडार अपने सा संबंदित होते हैं तो यदि हम प्रारंब में इन जो जो सब्द उसने पहले से ही जान रखे हैं पहचान रखे हैं या उनको उनका उप्योग कर पा रहा है वो इन सब्दों को यदि हम सीधे ब्लैक बोर्ड में या जो ब्यवस्ता हो उसमें लिखें और उसके और इशारा करते हुए उसको बताएं कि सुनो ये पानी है ये इस तरीके से लिखा जाता है और ऐसे ये बोला जाता है पानी के आगे अगर वाटर भी आप लिख देंगे तो वो दोनों को ही पकड़ लेगा उसमें उसको कोई दिक्कत नहीं है और इसी क्रम में जो उसका शब्द भंडार है बच्चों का शब्द भंडार बड़ी तेजी से बढ़ता है और इन सब्दों को जो परचित शब्द हैं अगर उनको दिखाया जाए उन वस्तों को दिखाया जाए उन ट्रकडियाओं को दिखाया जाए टेक्नलोजी अब ऐसी ब्यवस्ता कर दी है तो ये इन शब्दों को पहचानना प्रार्म कर देगा और ये काम अगर कई दिनों तक लगातार होगा कुछ महीनों तक एक साल तक और इसी तरीके से जो नंबर्स वाला मामला है निम्रल वाला है इस अंदर में भी कुछ इस तरीकी की जानकारी आई है कि संभवता है नंबर्स के लिए हुमन ब्रेन में व्यवस्ता है बच्चा एक दो तीन चार इन सब्दों के इन ये जो सब्द मैंने बोले अंक जो बोले इनके पारसपरिक संबंद को समझता है वो एक गाई दो बिल्लियां तीन कबूतर पकड़ लेता है और बहुत तो ये उसको आसानी से पकड़ लेगा अगर हम प्रारंब में इल्फबेट्स और निम्रल्स दिखाएंगे वो उसके लिए मीनिंग्लेस हैं यहां पर इधान रखना होगा कि जिस चीज का बच्चे के लिए सेंस और मीनिंग होता है वो उसको सीखता है तो हमको जो कुछ भ उसकी मेंटल डिक्सनरी में होंगे या जो वाक्यांस या वाक्य मैं पानी पीता हूं माँ पानी देती है ये वाक्य उसके मेंटल डिक्सनरी में हैं तो ये मेंटल डिक्सनरी का उप्योग करते हुए हमको आगे बढ़ाना पड़ेगा यहां प्रिक्रिया बच्चे के लिए सहज सरल और सुगम होगी राइटिंग के रेफरेंस में जो बात आई वो यह कि राइटिंग भी बहुत अब यह भी शुरू हुआ है दस बारह हजार साल पहले लेकिन ड्राइटिंग नाम की जो चीज थी वो बहुत पहले से विद्यमान थी आप इस बात को समझ सकते हैं कि अनपड ब्यक्ति भी मूर्ती बनाते हैं बना सकते हैं वो ड्राइटिंग कर सकते हैं उसके लिए रीडिंग और राइटिंग की ज़रूरत नहीं है रीडिंग राइटिंग अगर आती हो तो अच्छी बात है नहीं भी आती है तो हमारे जो पुरखे जो गुफ़ा मानव थे उनके बारे में जो रॉक पेंटिंग्स के बारे में जो information लगी है हाथ वो ये बता रही है कि ये writing से बहुत पहले का मामला है कम से कम 20-25 जार साल पहले का यानि कि कम से कम 40-50,000 साल से हम rock paintings बना रहे हैं क्योंकि तब अपने को express करने का नई पीरी तक बात पहुचाने के लिए language नहीं थी written language या speaking भी बहुत बाद में आई है spoken language भी हालांकि वो काफी पुरानी है लेकिन वो भी ऐसा नहीं था कि प्रारंब से ही थी बस वो पुरानी है इसके मुकाबले जो reading और writing है मतलब ये बना कि speaking तो survival skill के रूप में इमर्द हो चुका है reading और writing अभी तक नहीं हुए हैं कारण केवल ये है कि वो इतने पुराने अभी नहीं हुए हैं कि वो हमारे jeans के coded structures में आ सकें jeans के मैं अभी ऐसा कोई बदलाव नहीं आ पाया है न आ सकता है जो 10-12,000 साल में हमको यहां वो incorporate हो जाए तो अब इसके लिए draw करने के लिए क्या करना चीए बच्चा to draw कर सकता है यदि उसको pencil और कागज उपलब्द करा दिया जाए तो वो कागज में pencil से कुछ कर सकता है हम drawing का मतलब यहां पर किसी चित्र को बनाने की बात नहीं कर रहे है हम pencil चलाने की बात कर रहे है अगर ये काम बच्चा एक डेड़ दो धाई साल में प्रारंब कर देता है या हमने ऐसे अवसर उपलब्द कराए होते तो बच्चे को reading में भी और writing में भी सुईधा हो जाती अई संदर में देखिए कि क्या है ये जो हमारे sense organs है इनके exposure की जब बात आती है तो जो windows of opportunities की बात इन्होंने की थी हम दो windows की बात करें एक वो जो spoken language के लिए बनी हुई है जो मैंने आप से बताया कि 11-12 साल में temper off हो जाती है तो उससे पहले दूसरी या तीन भासाओं को दो तीन भासाओं को बोलना सीखना आसान रहेगा वो बाद में भी किया सकता है बाद में वो cut in हो जाएगा ये जो टू ये जो आँख और कान का जो हमारा मामला है वो कुछ इस तरीके का है इन लोगों का कहना ये है कि यदि किसी ऐसी एक हम अगर कृतिम स्थिति को सोच सकें जिसमें बच्चा दो साल तक किसी भी चीज को देखना सके यानि कि visual exposure हम बिलकुल अगर बंद कर दें तो इनका मानना ये है कि ये बच्चा बाद में normal होते वे भी कभी भी कुछ नहीं देख पाएगा ये बड़ी खतरनाक बात है इसका उल्टागर हम करें कि दो साल तक यदि बच्चे को visual exposure maximum कर दिया जाए जितना अधिक चीजां देख सके वो जंगल देख सके समुधर देख सके आसमान तो देखने के लिए नेचर ने बनाई रखा है तमाम चीज़ों को देख सके और इसी तरीके से सुन सके और इसी प्रक्रिया में आगे वो उनको छू सके पकड़ सके चक सके जहां अवसर मिलता हो यानि कि maximum exposure of the sense organs यदी पांस साल तक कर दिया जाएगा तो जो बोलना और लिखना और पढ़ना है to draw का इस्तेमाल करके इस बात को याद रखते हुए कि इस अंदर में जो इन्होंने बात पता लगाई है वो यह है कि दुनिया में कभी भी कोई संस्कृति सभिता ऐसी नहीं रही है चाहे वो आज विद्दिमान हो या नहो इतिहास हम को बताता है कि आज के दिन की जो संस्क्रत सभिता है और जो पुरानी दस हजारों साल पहले की जो संस्क्रत सभिताएं थी उनमें कुछ चीज़ें common थी उनका अपना संगीत था, music, उनका अपना art था, arts के अंदर visual arts में ये सब चीज़ें आती हैं संगीत के बाद अब देखिए उनका अपना निर्त था, dance, तो ये जो music, dance, drama, arts, especially visual arts, ये हर संस्क्रत सभिता में हैं, एक तरीके से ये universal हैं, कहीं ने कहीं ऐसा लगता है कि they are the base of the human experience, वो मानवी जो हमारे अनुभव हैं उसके मूल में कहीं पर हैं, और इस से ये कुछ अंदाजा लगाने की को survival से जुड़े हुए हैं, तो हम से एक जो बड़ी गलती हुई हुई ये हुई, कि हमने निर्त को, संगीत को, visual arts को, सिक्षा का माध्यम न बना कर, उनको विशय बना दिया, subject बना दिया, और subject भी optional बना दिया, तो हुआ क्या कि बच्चे के अंदर जो natural एक ability थी, वो ability का उप उसमें सुविधा होती, देकि हमारा काम चीजों को सरल बनाना है, एक दिक्कत ये है, कि making things easier is a difficult task, चीजों को सरल बनाना कठिन काम होता है, और फिर इसमें कई बातें इस तरीके के आती हैं, कि जो ये research findings होती है, इनको implement करने में जो देरी होती है, information हमारे पास आ गई, ग्या आत्मिक सिक्षा को पढ़ा रहा है, देख रहा है, वहां काम कर रहा है, उस तक ये बातें बताई ही नहीं, बड़ी सी बात ये थी कि यदि cognitive functioning को enhance करना है, तो हमको कुछ चीजों की अवश्यक्ता थी, कि एक morning hours में protein rich diet उसको मिले, परियाप्त मातरा में glucose उपलद रहे, plenty of water, लगातार उसको मिलता रहे, तो ये cognitive functioning के लिए better होगा, यदि संगीत सुनने का आवसर उसको मिले, या करने का, बनाने का आवसर उसको मिले, dance का उसको आवसर मिले, physical exercises हो, तो ये brain की functioning को enhance करती है, हमको इन सब का सम्यक उपयोग करते हुए, कुछ इस प्रकार की बातें करने क की आवशक्ता है कि इन बातों को सरल तरीके से इन पेरिंट्स तक और ठीचर्स तक इसको पहुंचाया जाए, और बच्चों के लिए ऐसी सुईधाएं उपलब्द कराई जाएं कि वो एक नैसर गिक वातावरण में, जैसा पिसले दिनों से जब N.C.F. 2005 आया था, कि बच्च की वातावर, कि जॉध टि कोसिंद लो एक लियावowan ŞAh कैं मैरा मा इन दो नाप।त्रंट्रेट? कि वो इनぱ वो दो आएव भूँन сेया dot गर में पेरिंट्रेट्रेट्रेटली इन उनीछ इंक में लिएां को नाप।त्र्रेट ग्या थाँन हुम को वास्तों में ऐसा कुछ करना पड़ेगा कि ये विद्ध्याले आनंदालाई का रूप ले सकें और बचे तब ये कह सकें कि हमको विद्ध्याले अच्छा लगता है जब तक विद्यार्थी को विद्याले अच्छा नहीं लगेगा जब तक विद्याले में भई का वातावरन रहेगा देखिए जो नियूरो साइंस के फील्ड में जो इन्फरमिसंस आई है उससे अगर सीधी सी बात हम करें तो कुछ इस तरीकी की है कि सीखना कब होगा इसका उत्तर देने में तो बड़ा लंबा समय लगेगा लेकिन सीखना कब नहीं होगा इसका उत्तर बड़ा सरल है कि जहां भई का वातावरन होगा जहां फियर का इलिमेंट होगा तो human brain की एक खासियत यह है कि fear वाले वातावरण में जो सिक्षा प्रदान की जा रही होगी या जो कुछ भी सिखाया जा रहा होगा वो उसको नहीं पकड़ेगा वो रिजेंट कर देगा, resistance डवलप हो जाएगी, innovation क्रियेट हो जाएगा तो हमको पहले तो school में घर में भाई मुक्त वातावरण प्रदान करना पड़ेगा उसके उपरांत इन सब चीजों का ध्यान रखते हुए, especially जैसे एक information आई है कि छोटे बच्चों को यदि bright colored fruits, जो nature में bright colored fruits होते हैं, वो दिये जाएंगे तो उससे, हलें कि वो तोड़ा debatable है, लेकिन तब भी अगर intelligence को बढ़ाने के लिए कक्षा कक्ष में कुछ किया जा सकना शायद संबव नहीं है, अगर संबव है, तो वो जो intervention है, वो intervention खाध्य पदार्थों के रूप में, भोजन के रूप में, ब्यायाम के रूप में, संगीत के रूप में, यहां से आ रहा है अगर हम इन सब बातों को समिलित कर सकें और इसको अपनी स्क्षन ब्यवस्ता में समाहित कर सकें तो मुझे लगता है कि हम सरल, सहज और सुगम तरीके से स्क्षन कारी कर सकने में सक्षम हो सकते हैं धन्यवाद